Hi friends, welcome to my channel Mamma and baby care. आज मैं आपसे बात करूंगी सिजेरियन डिलीवरी के प्रोसीजर के बारे में। सिजेरियन डिलीवरी के प्रोसीजर में क्या-क्या होता है आपके साथ ऑपरेशन रूम में, उस बारे में कुछ बातें मैं आपको बताने जा रही हूँ, उसकी प्रोसेस को कैसे होती है। तो सबसे पहले आप अस्पताल जाते हैं और आपका डॉक्टर चेकअप करेगी, बेबी की हार्ट बीट चेकअप करेगी, पूरा वो आपका चेकअप करती है और आपसे डिस्कस करेगी ऑपरेशन के बारे में। पेपर साइन किए जाते हैं, आपके हस्बैंड के साइन उसमें होते हैं डिलीवरी से पहले। तो उसके बाद प्रोसीजर स्टार्ट होता है। ये करीबन 20 से 25 मिनट का रहता है जो ऑपरेशन थिएटर में रहता है। तो जैसा कि आपको पता होगा, पेट में, पेट के निचले हिस्से में कट लगा के फिर बच्चा बाहर आता है। तो जैसा कि आप देख रहे हैं बच्चा बाहर आ जाएगा। तो उसके बाद जब बाहर आता है तो उसकी नाल भी डॉक्टर वहीं पर कट कर देंगे, यानी कि प्लेसेंटा, जिससे बच्चा आपके गर्भ नाल से जुड़ा था उसको भी कट करके फिर बच्चा भी बाहर आएगा और सारा प्लेसेंटा भी आपका बाहर निकाल दिया जाएगा, सारी गंदगी साफ कर दी जाती है पेट के अंदर की। तो इस तरह से सिजेरियन डिलीवरी होती है। तो एनेस्थीसिया दिया जाता है, उसका पेन स्टार्टिंग में रहता है। जब बैक पेन कमर में वो रीढ़ की हड्डी में लगता है एनेस्थीसिया, तो उसकी वजह से आपको काफ़ी पेन होगा उस टाइम पर। उसके बाद आपको प्रोसीजर पता नहीं चलेगा, आप होश में रहोगे पर आपको प्रोसीजर मतलब फील नहीं होगा कि क्या हो रहा है। आपको दिखेगा बच्चा हो रहा है सब, क्योंकि आपको बेहोश नहीं करते हैं, होश में रहते हैं, बस वो पार्ट सुन कर देते हैं। बच्चे का फिर वेट नापा जाता है और तो बच्चे को तुरंत माँ से मिलाया जाता है, क्योंकि जल्दी कांटेक्ट में आने से आपका जो मिल्क प्रोडक्शन है वो जल्दी आएगा। तो माँ को ब्रेस्ट फीडिंग के लिए कहा जाता है ताकि बच्चा को जब दूध पिएगा तो आपका दूध आना भी स्टार्ट हो जाएगा। और ये देखिए, आपको चलाने की प्रैक्टिस की जाएगी, थोड़ा-थोड़ा चलाया जाएगा जितना आप कंफर्टेबल रहते हैं। एक दिन बाद और फिर कुछ टाइम बाद बच्चा आपको दे दिया जाता है। शुरू में ब्रेस्ट फीडिंग में आपको दिक्कत आती है क्योंकि आप बैठ नहीं पाते हो, तो किसी का सपोर्ट चाहिए होगा आपको स्टार्टिंग में। तो कम से कम 10 दिन तक थोड़ी दिक्कत रहती है, फिर वो दिक्कत भी धीरे-धीरे आपको मतलब आ जाएगा, कैसे बच्चे को दूध पिलाना, हैंडल करना आप सीख जाते हो। इसके बाद 3 या 4 दिन बाद आपको अस्पताल से छुट्टी दी जाती है। तो 4-5 दिन रखते हैं सिजेरियन वाले को, उसके बाद आप घर जा सकते हैं। ये थी मेरी इन्फॉर्मेशन सिजेरियन डिलीवरी से रिलेटेड। I hope आपको पसंद आई हो। पसंद आए तो लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें, और सिजेरियन डिलीवरी हो भी तो उसको पॉजिटिव वे में ले और अपना ख्याल रखें। Thank you so much guys.